हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Bird Dreams। दोस्तों आज बात करेंगे कि budgies parrot का जो ये breeding season चल रहा है ये कब ख़त्म होने वाला है, तो कब तक हमें अपने budgies parrot से ब्रीड लेनी है और क्या आप और ब्रीड ले सकते हैं या नहीं, और हमें कब अपने budgies parrot की ब्रीडिंग को स्टॉप करनी है, किस तरह से उसको रोकना है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है दोस्तों, वीडियो पूरा देखेंगे तो काफ़ी कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलेगा। तो दोस्तों budgies parrot का जो ये breeding season है ये सितंबर के महीने से स्टार्ट होता है। तो नॉर्मली budgies parrot पूरे साल भर ही ब्रीड करते हैं दोस्तों, लेकिन इनका पीक टाइम जो होता है, सबसे अच्छी जो ये ब्रीड करते हैं वो सितंबर से इनकी जो है breeding season start होता है। तो हम लोग जो है सितंबर में मटकियाँ वगैरह लगा देते हैं और breeding season start हो जाता है। तो अब चल रहा है breeding season, तो अब लगभग ये लास्ट चल रहा है breeding season का। तो हम लोग भी काफ़ी कंफ्यूज हैं कि किस तरह से ब्रीडिंग कब तक लेनी है और किस तरह से स्टॉप करें अब अपने budgies parrot की, क्या एकदम से बीच में रोक दें या क्या तरीका है अच्छे से ब्रीडिंग को रोकने का जिससे हमारे budgies parrot डिस्टर्ब ना हो। तो दोस्तों अब budgies parrot का जो ये breeding season है लगभग लास्ट चल रहा है और हम लोग जो हैं मार्च और मैक्सिमम अप्रैल तक ही ब्रीड लेते हैं दोस्तों। उसके बाद जो है गर्मी बहुत ज़्यादा पड़नी स्टार्ट हो जाती है। जिन भाइयों के यहाँ पर गर्मी पहले से ही पड़नी स्टार्ट हो जाती है तो वो मार्च के महीने में ही अपने यहाँ पर ब्रीडिंग रोक देते हैं। हमारे यहाँ जो है मार्च के महीने में इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं होती है तो हम लोग जो है लगभग अप्रैल तक ब्रीड ले लेते हैं अपने budgies parrot से। तो लास्ट जो है वो है अप्रैल का मंथ। अप्रैल के महीने के बाद आपको बिल्कुल ब्रीड रोक देनी है। तो करना ये है, उसके लिए आपको अभी से ही तैयारी करनी पड़ेगी दोस्तों। देखना पड़ेगा कि आपका जो है क्लच जो चल रहा है, अंडे कितने आ रहे हैं, किस हिसाब से बच्चे निकल रहे हैं, किस फीमेल की लेट ब्रीड होती है, किसके जल्दी आपका जो है breeding season stop होने तक आपको ये देखकर चलना है कि कौन सी फ़ीमेल का क्लच कब कंप्लीट होगा। तो एकदम से ब्रीड रोक देने से होता ये है दोस्तों, मान लीजिए कि आपने सभी का अपने जितने भी बर्ड हैं budgies parrot, आपके पास चार पांच पेयर हैं या ज़्यादा पेयर हैं, तो लगभग बिल्कुल एक टाइम पे सभी budgies parrot breed नहीं करते हैं, थोड़ा बहुत आगे पीछे होता है, जिसकी वजह से हमें ख्याल रखना होता है कि किस फीमेल की ब्रीड कब ख़त्म हो रही है। तो लगभग मैं अपने budgies parrot से अब मार्च और अप्रैल तक ब्रीड लूँगा। अप्रैल के बाद जो है मटकियाँ वगैरह हम लोग हटा देंगे।
तो आपके यहाँ पर जैसा भी गर्मी हो रही है, अगर ज़्यादा गर्मी पड़ने लगे तो आप भी मटकियाँ वगैरह हटाएं। तो budgies parrot की ब्रीड रोकने का तरीका यही होता है कि आप उनके बॉक्स और मटकियों को हटा दें, तभी वो ब्रीड करना रोकते हैं। अगर आप मटकियों और बॉक्स नहीं हटाएंगे तो ब्रीडिंग जो है चलती रहती है लगातार। budgies parrot तो बिल्कुल पूरे साल ब्रीड करते हैं, लेकिन दोस्तों हमें इन्हें रेस्ट देना ज़रूरी होता है। रेस्ट देने से होता यह है कि इनके अंदर जो भी कमी आ जाती है ब्रीड कर कर के budgies parrot के अंदर कैल्शियम विटामिन्स वगैरह की, तो वो कमी को हमें पूरा करना होता है। उन्हें अच्छी डाइट वगैरह अच्छे से केयर करके उनको प्रॉपर रेस्ट दे के दोबारा से नए breeding season के लिए उनको फ्रेश करना होता है, तो उसके लिए उनको रेस्ट देना ज़रूरी है। तो चार महीने का लगभग हम लोग budgies parrot को रेस्ट देते हैं। उसके बाद जो है सितंबर के महीने में दोबारा मटकियाँ वगैरह लगा देते हैं। तो अब जो है हमारा जो है थर्ड क्लच कंप्लीट होने पर है, फोर्थ क्लच की तैयारी है। तो इसके बाद कोई क्लच नहीं लेंगे, फोर्थ क्लच लास्ट होगा, उसके बाद जो है स्टॉप करेंगे ब्रीडिंग। तो अभी जो है एक डेढ़ महीना breeding season का अभी बचा है। आप चाहें तो लगभग दो महीने तक और ब्रीड ले सकते हैं, मार्च अप्रैल तक आप ब्रीड ले सकते हैं अपने budgies parrot से। तो रोकने का तरीका यही है कि आप जब भी देख लें कि किसी फ़ीमेल की ब्रीड कंप्लीट होती है तो कोशिश करा करें मटकियों को किस तरह से उतारना है, क्योंकि जब किसी एक फ़ीमेल की मटकी हट जाती है तो वो दूसरी फ़ीमेल के बच्चे वगैरह को मारती है। तो इसके ऊपर भी एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा कि किस तरह से आपको ब्रीड जो है जब रोकनी है तो किस तरह से रोकनी है। तो अभी जो है लगभग एक से दो महीने का टाइम और है breeding season का। तो अभी अगर आपके यहाँ ब्रीड नहीं हुई है तो अभी आप परेशान ना हों, अभी breeding season बचा हुआ है। तो एक से दो महीने तक आप, आप और ब्रीड ले सकते हैं अपने budgies parrot से। तो दोस्तों budgies parrot को रेस्ट देना बहुत ज़रूरी होता है और सभी बर्ड को रेस्ट देना ज़रूरी होता है। लगातार ब्रीड लेने से उनकी हेल्थ ख़राब हो जाती है, तो हमें जो है रेस्ट देना ज़रूरी होता है। तो अब जो है लगभग दो महीने का टाइम और है, एक डेढ़ महीने बाद या दो महीने बाद लास्ट जो है ब्रीड को रोक देनी है आप सभी लोगों को, और उसके बाद उन्हें रेस्ट देना है। तो ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को कर लीजिएगा लाइक, चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। Okay, good bye.